कलयुग में कहाँ निवास करते हैं हनुमान जी, आइए जानते हैं। महाभारत में भी मिलता है इसका वर्णन। हिंदू शास्त्रों में हनुमान जी को कलयुग का देवता बताया गया है। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार हनुमान जी को माँ सीता से अमरता का वरदान प्राप्त हुआ था। कई धार्मिक ग्रंथों और पुराणों में इस बात का वर्णन मिलता है कि कलयुग में हनुमान जी का कहाँ निवास होगा। दरअसल हनुमान जी के निवास स्थान को लेकर अलग अलग मान्यताएँ प्रचलित हैं। बजरंगबली रामायण के प्रमुख पात्रों में से एक हैं। साथ ही वह आठ चिरंजीवियों में भी शामिल हैं। ऐसा माना जाता है कि रामायण के बाद श्री राम समेत अन्य सभी पृथ्वी लोक से प्रस्थान कर गए थे, लेकिन हनुमान जी को कलयुग की रक्षा का भार सौंपा गया, जिस कारण वह पृथ्वी पर ही रहे। इसलिए उन्हें कलयुग का जागृत देवता भी कहा जाता है। तो चलिए जानते हैं हनुमान जी का निवास कहाँ है। महाभारत में मिलता है इसका वर्णन। श्रीमद् भागवत में मिलता है कि कलयुग में हनुमान जी गंधमादन पर्वत पर निवास करते हैं। यह पर्वत कैलाश के उत्तर में स्थित है। महाभारत के अनुसार अज्ञातवास के कार दौरान भीम सहस्त्र दल लेने के लिए गंधमादन पर्वत पर पहुँचे थे, तब हनुमान जी ने उनका रास्ता रोका था। इसलिए महाभारत के अनुसार गंधमादन पर्वत पर ही हनुमान जी का निवास है। साथ ही यह भी माना जाता है कि किसी साधारण व्यक्ति का इस पर्वत पर नहीं पहुंच सकता। यह भी माना जाता है कि हनुमान जी का निवास किष्किंधा अंजनी पर्वत का उल्लेख रामायण में मिलता है। माना जाता है माता अंजनी ने इसी पर्वत पर संतान की प्राप्ति हेतु तपस्या की थी और उन्हें पुत्र के रूप में हनुमान जी की प्राप्ति हुई थी। साथ ही यह भी माना जाता है कि भगवान राम और हनुमान जी की मुलाकात भी इसी पर्वत पर हुई थी। इसलिए कई मान्यताओं के अनुसार हनुमान जी आज भी निवास करते हैं। हनुमान जी की कृपा से ही तुलसीदास जी को भगवान राम और लक्ष्मण जी के दर्शन प्राप्त हुए थे। पौराणिक ग्रंथों में ऐसा माना गया है कि कलयुग में जहाँ जहाँ प्रभु श्री राम की कथा होगी, हनुमान जी वहाँ वास करेंगे। आइए इसी प्रकार की कहानी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय श्री राम।